श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय। श्री वल्लभाधीश की जय। चौरासी वैष्णवन की varta. जय श्री कृष्ण। त्रियालीसवें वैष्णव एक क्षत्राणी भावप्रकाश। अब श्री आचार्य जी महाप्रभु की सेवकनी एक क्षत्राणी सो प्रयाग में रहती, तिनकी varta को भाव कहत हैं। भावप्रकाश। अब जहाँ तहाँ नाम श्री गोकुलनाथ जी नाही कहे सो माता पिता हीन नाम राखे। काहू को फकीरा घसीटा सो वैष्णव सो हीन नाम श्री गोकुलनाथ जी कहते नाही, ताते कोई वैष्णव को नाम प्रकट नाही किए। यह क्षत्राणी लीला में श्री स्वामिनी जी की सखी है, नीला इनको नाम है। सो प्रयाग में एक क्षत्रिय के घर प्रगटी। सो क्षत्रिय बहुत द्रव्यवान हतो, सो काहू को गिनतो नाही। सो प्रयाग में एक क्षत्रिय के घर बेटी दिए, सो गरीब घर हतो तहाँ दिए। सो एक दिन जमाई को बुलायो, सो वाको दोए घड़ी की ढील भई। सो सास ससुर सबन ने अहंकार करी जीमी लियो। बेटी सो बोले तू जीमी ले। तब बेटी ने कही जमाए को बुलाई हो, वे आवे तब मैं जीमूं। तब माता पिता ने कही वह न आवेगो तो हम बैठे रहेंगे, तू जीमे तो जीमी ले, नहीं तो और को दे डाले। तब बेटी ने कही मैं तो मेरे धनी के जेमे बिना न जेमूंगी। तब माँ बाप क्रोध करी सब उठाई डारियो। पाछे जमाई आयो, सो सास ससुर कोई वासो बोले नहीं। तब स्त्री ने वह पति सो कही जो अब इनके घर जल पीनो धर्म नहीं है। सब बात पति सो कही। तब पति ने कही तू माँ बाप के घर फिर कबहू आईवे को नाम न ले तो मैं तो को घर ले चलो। तब इन कही मो को ले चलो, या जन्म में तो कबहू माँ बाप को नाम न लेऊंगी। तब दो अपने घर आए, रसोई करी भोजन कियो। पाछे ससुर के मन में यह आई जो जमाई को मारनो, सो कछ द्रव्य दे मनुष्य लगाई राखे। सो एक दिन यहाँ के माता पिता और बेटा बहू मकर न्यायवे प्रात ही चले। सो मनुष्य ने तीनों मारे, एक हूँ क्षत्रिय की बेटी को छोड़े। पाछे यह बात हाकिम ने जानी, सो वाहू को घर लूटी लियो। पाछे वाके घर में आग लगी, तामे ये क्षत्राणी के माता पिता कुटुंब सब जरे, इकली रही गई। सो चरखा काती के निर्वाह करे। सो एक दिन श्री यमुना जी न्यान गई, कार्तिक के दिन हते। सो दोए घड़ी पिछली रात्रि सो गई। तब न्यायवे को पेठी न्याय के कपड़ा पहरियो, कपड़ा पहरी के लोटा जल सो भरे। तब एक श्री ठाकुर लाल जी को स्वरूप लोटा में आयो, सो याको खबर नाही। सो न्याय के घर आई, तुलसी के लोटा को जल चढ़ायो। तब तुलसी के पास श्री ठाकुर जी जाए बैठे। सो देखी के चक्रत भई जो ये स्वरूप कहा इनकी इच्छा है। यह विचार करत तुलसी के पास बैठी। सो उहु बेर देह की सुधि न रही। ऐसी चिंता भई जो अब मैं कौन सो पूछो। कोई घर में है नाही, सो रसोई की सुधि भूली गई। कबहू श्री ठाकुर जी को हाथ में लेई, कबहू फेरी तुलसी में धरी देई। ऐसे विचार करत अर्धरात्रि गई। तब श्री ठाकुर जी कहे, तू विचार कहा करत है? प्रातःकाल मोको पधराई श्री आचार्य जी के पास जाई सेवकनी होई, मेरी सेवा करी। मैं तो पर कृपा करन के लिए तेरे माथे श्री यमुना जी सो तेरे लोटा में आयो हूँ। तब प्रसन्न हुई सगरी रात्रि भूखी तुलसी के पास बैठी रही। पाछे प्रातःकाल भयो, तब श्री ठाकुर जी को ले श्री आचार्य जी के पास अडेल जाई दंडवत करी, सगरी बात कही, विनती करी जो मोको सेवक करो। तब श्री आचार्य जी कहे, तेरे बड़े भाग्य हैं, तेरे कुटुंब में तू देवी है, सो श्री ठाकुर जी तेरे ऊपर कृपा किए, जो बिना सेवा किए पहले ही तोसो बोले। पाछे वह क्षत्राणी को नाम सुनाए निवेदन कराए। पाछे श्री ठाकुर जी को पंचामृत स्नान कराई, पाट बैठारी, उस क्षत्राणी के माथे पधराए और कहे, अब तू घर जा, मन लगाई के इनकी सेवा करियो। इनको नाम श्री बालकृष्ण जी है, सो बालक की नाई स्नेह राखियो। तब वह क्षत्राणी श्री आचार्य जी को दंडवत करी श्री ठाकुर जी को पधराई के प्रयाग में अपने घर आई, सो सेवा करन लागी।
vallabh vaishnav सदा सुहागी, जो श्री vallabh शरणे आवे सो पूरण बड़ भागी। गल तुलसा की माला सोहे, भाले तिलक रसाला। तापर वल्लभी मुद्रा सोहे, मुख बोले गोपाला। तन मन धन vaishnav पर वारू, गाऊं श्री गिरधर लाला। आज सभा में पूर्ण रहत हैं सूरदास नंद लाला। vallabh vaishnav सदा सुहागी।
जय श्री कृष्ण।